Hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancy tips. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मेल इनफर्टिलिटी क्या होती है और एक हम जानेंगे कि एक बच्चा पैदा करने के लिए ना स्पर्म काउंट का कितना होना ज़रूरी है। तो आज हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। आप लोग नहीं करते हो तो प्लीज़ कर लिया करो। फ्रेंड्स, बेबी कंसीव करने के लिए ना एक स्त्री का एग और पुरुष के स्पर्म की ज़रूरत हो। जब महिला के ओव्यूलेशन के दौरान एक उसकी ओवरी से एक मैच्योर एग निकलता है और वह जाकर फैलोपियन ट्यूब में पहुंचता है, वहां पर स्पर्म और एग का फर्टिलाइजेशन होता है, तभी जाकर बच्चा बनता है। एक स्वस्थ बच्चे के लिए महिला के एग और पुरुष के स्पर्म का हेल्दी एवं स्वस्थ होना जरूरी है। अगर इन दोनों में एक में कमी होगी तो बच्चा कंसीव करने में बहुत प्रॉब्लम होगी। बच्चा कंसीव न कर पाने का कारण है ना, वो आज तक हमेशा ना औरतों को ही ठहराया जाता आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। रेशियो के दौरान अगर देखा जाए तो 60% महिलाओं में कमी देखने को मिलती है, तो वहीं पर 40% पुरुषों के अंदर भी ये कमी है ना, वो देखने को मिलती है।
तो
अब हम जानेंगे कि एक हेल्दी बच्चे के लिए पुरुष के स्पर्म काउंट कितना होना चाहिए। फ्रेंड्स, एक पुरुष के अंदर शुक्राणु 12 से 13 साल से बनना शुरू हो जाते हैं और ये नियमित रूप से बनते रहते हैं। एक स्पर्म को बनने में बहत्तर दिन लगते हैं और एक सेल से चार स्पर्म बनते हैं और ये स्पर्म लगातार बनते रहते हैं।
और अब
अब हम ये जानेंगे कि एक बार में कितने स्पर्म रिलीज होने चाहिए। देखिए, ये जो फ्लूइड होता है पुरुष का वो दो एम एल होना चाहिए और एक एम एल के अंदर पंद्रह मिलियन स्पर्म स्पर्म होने चाहिए और टोटल स्पर्म थर्टी नाइन मिलियन से ऊपर होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर थर्टी नाइन मिलियन से स्पर्म की जो क्वांटिटी है वो कम है तो आपको इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम हो सकती है या फिर इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है आपको। देखिए, इनमें से ना फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट स्पर्म है वो गतिशील नहीं होते हैं। जैसे ही पुरुष सारथी रिलीज करता है तो जो गतिशील स्पर्म नहीं होते हैं वो पाँच या दस मिनट के बाद ऑटोमेटिकली बाहर आ जाते हैं और जो बाकी गतिशील होते हैं वो बच्चादानी के मुंह से होते हुए अंडे के पास पहुंचते हैं। ऐसा नहीं है कि अंडे के पास सिर्फ एक ही स्पर्म पहुंचेगा, ये बच्चादानी की दीवारों से चिपकते हुए दोनों साइडों पर पहुंचते हैं। बच्चेदानी में अंडा एक बार एक ही साइड से निकलता है और दूसरी साइड से अंडा दूसरे महीने में निकलता है। ये प्रोसीजर हमेशा चलता रहता है कि एक महीने में अंडा एक साइड से निकलेगा और दूसरे महीने में दूसरे साइड से निकलेगा।
अंडे
अंडे के पास मिलियंस ऑफ स्पर्म पहुंचते हैं।
स्पर्म की यह कैपेसिटी होनी चाहिए कि स्पर्म अंडे को भेद कर अंदर जा सके, तभी बच्चा बनता है। अगर आ, वैसे तो मिलियंस ऑफ स्पर्म उसके पास पहुंचते हैं, पर कोई एकाध ही ऐसा स्पर्म होता है कि जिसके अंदर यह स्पेशल क्वालिटी होती है, वो अगर उसके अंदर जाता है अंडे के अंदर भेद कर, तभी बच्चा बनता है। तो हमें प्रेगनेंसी के लिए 39 मिलियन स्पर्म छोड़ने ही पड़ेंगे। और दूसरा 39 मिलियन स्पर्म में से 40% स्पर्म एकदम एक्टिव एवं एकदम फिट होने चाहिए। 60% तो वैसे ही ख़राब होते हैं, वो पूरी तरह बनते नहीं हैं, किसी का सर नहीं बन पाता है तो किसी की पूंछ नहीं बन पाती है। तो हमें यह मानकर चलना चाहिए कि 15 से 20 मिलियन स्पर्म एकदम सही एवं एक्टिव होने चाहिए, तभी हम बेबी कंसीव हम कर सकते हैं। अगर किसी को 5 या 10 परसेंट है तो उसको बच्चा कंसीव करने में प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो आपको अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने स्पर्म काउंटिंग पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है और आपको ना डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, आपको डॉक्टर से ट्रीटमेंट रेगुलर कराना चाहिए। अगर आप रेगुलर डॉक्टर से ट्रीटमेंट कराओगे तो आपकी ये प्रॉब्लम कुछ ही दिनों में ख़त्म हो सकती है। और इसके साथ साथ ना कुछ ऐसे खाने भी होते हैं, खाने की कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको अगर आप अपनी डाइट में शामिल करते हो तो आपको इस इनफर्टिलिटी से निजात मिल सकेगी और आप एक बच्चे के पिता बन सकेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.